नमस्कार स्वागत है आप सभी का सीनवी सी आवाज पर आप देख रहे हैं खिलाडी नमबो वन भारते बाजारों में कल रौनक के बाद आज कुछ मुनाफ़ वसूली देखने को मिल रही है लेकिन निफ्टी और मिड कैप दबाव में हाला की निफ्टी बैंक कर रहा है आउट परफॉर्म तीन सो पॉइंट की तेजी यहां पर निफ्टी बैंक में आज जारी है आपके लिए कुछ स्टॉक्स हाजिर करेंगे जिससे सपोर्ट मिला है और बैंकिंग साइट पर अफकॉस आप देखेंगे आज HDFC बैंक का पार्टिसुपीशन है अडवांस डिकलाइन रिशियो में आपको वह साफ दिखाई देगा और कॉंट्रिब्यूटर्स में देखें तो HDFC बैंक उपर, KOTEC और ICACA बैंक किसी लिए वो पूरा निफ्टी बैंक उपर है लेकिन इन फीर रिलाइन्स, TCS और कोल इंडिया साथ नहीं दे रहे हैं यह है फिलाल अब तक की स्तिती, लेकिन इस हफते हमाई साथ तीन जानकार हैं जो अपने पोर्टफोलियो को भी और मजबूत कर रहे हैं तो उनके रिटर्न्स कल तक क्या बने हैं, वो आपकी स्क्रीन पर लेकर आएंगे अरुन कुमार मंत्री, प्रदीप होचंदानी और ओशो कृष्ण हमाए साथ है और रिटर्न्स आपके लिए यह ताजा हैं, करीब 1.45% के रिटर्न्स पर अरुन कुमार मंत्री ने कल दे क्लोस किया 1.14% के नेगेटिव रिटर्न्स ओषो के, प्रदीप के 1.47% के नेगेटिव रिटर्न्स थे आज के लिए स्थिती क्या लग रही है अरुन, कल तो एक अच्छी तेजी, हाइस वाला दिन ता, आज थोड़ा सा कूल आफ कर रहा है मार्केट गुर्मानिक अश्रदा जी, अगें सेम्टी रहेगा, 22,000, 22,200 इसी के बिश में मार्केट रहना चाहिए और बायान डिप्स के लिए स्ट्राडिजी रहेगी 22,200, 22,220 मुझे लग रहे हैं एक से दो दिन में मार्केट बहा तक जाना चाहिए ओके तो तेजी क्लेरी 22,200 और 220 की तरफ मार्केट बढ़तावा दिखाए देगा प्रदीप, अपके अप्रोच के रहेगी इंडेक्स पर फोकस या फिर स्टॉक स्पेसिफिक अक्शन में जादा क्वालिटी ट्रेज्स मिलेंगे जीप बढ़ेंगे तो चार सेशन में साड़ेश्व कोईन के अप्रोच के पाद थोड़ा सा कॉंसलिडेशन जरू से देख रहे हैं पर अरों के वियू से में को इंसाइट करूंगा पर इसकी स्ट्रेजी हम अपने क्लाइंट को पी एड़एस कर रहे हैं हमारे इसाब से अपर इस प्रस्पेक्टिव बनता हुआ प्रदीप की तरफ से ओषो आपके लिए परस्पेक्टिव बनता हुआ प्रदीप की तरफ से तरफ यहां पे हमें थोड़ा इस थोड़ा छी आपरोच रखना चाहिए जैसर दोनों आइसे की तो से मैं same view रखता हूँ अपना भी तो 22,000 के पास थोड़ा सा डिप आए तो बाई करें and higher levels पे again 22,100, 150 का एक resistance है उसके उपर जब तक एक strongly breakout नहीं दिखाता है कि strong candle formation के साथ breakout नहीं दिखाता है तब तक थोड़ा indecisive रहेगा market higher levels पे profit booking देखने को मिल सकती है तो ये फिरहाल आपके लिए market पर perspective लाज रही लेकिन किन trades पर आप focus कर रहे है हमाई जानकार और कल से आज में क्या trade लेखर आए हैं वो आपको screen पर दिखा देते हैं पहले तो लेखर आईएगा आप ओशो का portfolio डॉक्तर लाल पैथला मुझे आदे कलिनो ने दिया था अभी भी trade होल कर रहे हैं टारा केमिकल्स के trade में भी बने होए हैं SBI कार्ड में आज सुभ में exit किया 727 के levels पर उशो आप फिर उस लेहार से एक trade जोड सकते हैं क्या रहेगा आज जो trade रहेगा वो Tata Communication का रहेगा Tata Communication में अगर हम देखें तो पिछले दो दिनों में काफी positive development बनते हुए दिखाई दिया है तो current levels पे buy करने की सलाह रहेगी 1795 का stop loss बनता हुआ नजर आ रहे हैं के तरफ and higher levels पे 180-1900 का target इस counter में देखने को मिल सकते हैं तो यह फिलहाल आपके लिए एक तेजी वाला trade 1795 के आसपास stop loss लगाएगा 1880-1890 की तरफ बढ़ता हुआ यह counter 0.79% उपर है लेकिन एक buy call आया है चलिए आप देखते हैं आपको अरुन का portfolio और अरुन के portfolio में engineers इंडिया को दरसली अभी भी hold कर रहे हैं कल यह जोड़ा था Sun Pharma Advance IRFC में positions इनकी cut गई इनफाक्ट IRFC से कल exit किया आज Spark और Mahindra Life Spaces से इन्होंने exit किया है profit book किया है Spark मे अरुन आपका आज का पहला trade अरुन का टागेट रहेगा 540 का स्टॉप लॉस लगाई एक बाय साइड का ये ट्रेड बन रहा है एक opportunity clearly तेजी की तरफ बन रही है चले अरुन एक और trade जोड़ सकते हैं उस पर आएंगे आगे लेकिन Shopper Stop और IRCTC वाले trades प्रदीप के portfolio में अभी भी है इन्होंने आज तरह सल exit किया है IOB के trade से प्रदीप आप क्या जोड़ेंगे? प्रदीप के टागेट के लिए एक opportunity clearly हाँ पर बनती हुई तेजी वाला ये trade आपके लिए साफ उभर कर आ रहा है तो ये फिलहाल वो trade बनता हुई 90 का आप Stop Loss लगाएंगे जब आप इस trade में उतर रहे हैं तो ये in fact पूरा हो चुका है प्रदीप का portfolio और साथी ओशो का आरुन एक और trade जोड़ेंगे अरुन आपके पास मौका है कुछ और stocks निकालने का identify करने का तब तक के corporate scan पर नसर डाल ली जाए थर्ड quarter के numbers नरायन healthcare के अनुमान के मताबिक है तीसरी तिमाही में करीब आए में 7% का इजाफा रहा मुनाफा 22% बड़ा EBITDA growth 10% रही margins भी हलके से बड़े हैं अब यहां से आगे का business कैसा है company की chief financial officer Sandhya हमाय साथ जुड रही है Sandhya जी स्वागत है आपका CBC आवाज पर अगर एक अंदाजा दे सके हमें इस particular quarter में आपके average revenue per bed और bed की capacity या फिर कितना आपका hospital बड़ा है उसका एक अंदाजा दे पाएंगे मुझे हम बलाने के लिए आपका धन्यवाद अबने हमने जैसे report out किया है हमारे average revenue per patient इस बार हमने उसमे प्रीजनेबल increase देखा है versus last quarter also and versus last year also as far as the capacity is concerned हम occupancy as a matrix उतना report out नहीं करते क्यूंकि हमने हमेशा यह माना है कि occupancy at least the way it is reported today is a incomplete matrix it's based on occupied bed and थारे बहुत सरे procedures day care पे या फिर morning evening पे होते हैं उसकी वज़े से हम occupancy को report out नहीं करते but आपको एक अंदाज मिलने के लिए हम बोल सते हैं कि हमारा जो east और south units हैं वहां पे हमारा अभी काफी reasonably अच्छा occupancy है more than 70% even in quarter three but अगर हम north and west में देखेंगे तो we did have slight underperformance and also slightly lower occupancy so yeah but ऐसे एक outsider perspective से lower occupancy for a hospital means people are far healthier than they ought to ought to be which is good अच्छा रेवन्यू ग्रोथ रही है लेकिन अगर आप previous quarter में देखें इस quarter में करीब 7% की however second quarter was 14% Q1 was far better at 19% तो third quarter में ये विछले quarter से हाफ क्यू हो गई है and is it likely to pick up in Q4? Normally quarter three is a seasonally weaker quarter because इसमें होलिडेज का महीना आते हो हा रहते हैं etc हमारे lower relatively lower performance two three reasons है एक तो है कि हमने थोड़ा काम किया है in terms of हमारा pair mix so you will see pair mix has improved by 2% that has helped cash flow it has helped it has helped in profitability improvement but from a revenue growth point of view it has been slightly moderated the second aspect is the north and west performance north especially has been slightly weaker for us Kudugram का performance तोड़ा वीक तो Jaipur में we had a change in the way the government RGHS scheme was working and so हम certain procedures कर नहीं पाए because of the change so उसकी वज़े से पही थोड़े परफॉर्मेंस नहीं थोड़े पर्फॉर्मेंस नहीं है in terms of longer term outlook all these capacities will come online in two to three years' time. So that kind of extremely high inorganic growth level, we will see full capacities online when we are looking at the full capacities, but we are taking the initiators now in terms of our improved throughput, in terms of being able to process more with less. We believe that we will sustain our reasonable momentum on an ongoing basis. So, when you are talking about capacities, is it already been catered for or an investment side, or will you have to invest in further progress? We have invested in FI 23,000 crores in FI 24, and we are also doing a 1,000 crores in FI 24. In the next two to three years, our high investment cycle will continue. In FI 23 and FI 24, a significant chunk of investment went into Cayman, and went into Cayman, but now the Cayman investment cycle has already been finished. So our other investment is still going to be in India and is still going to be in India. So our prioritization is such that we will create large capacities in our flagships, because there is our brand recognition, and capacity shortfall, we are already near capacity. So we will have eventually capacity shortfall. So most of the capacity, large capacity creation will be in our flagships, but we will do capability additions in our other units, so that we can expand our clinical and operational capability. So in the next two to three years, our high capex will be in the next two to three years. I would like to ask you one thing. In fact, we have talked about Dr. Shetty in the last month, which was on that insurance foray. Will you share something about what development is there? How soon will you start offering these services? Our license was received in the last month. Now, after the license, since there are a lot of processes and compliances that need to be completed before you are ready to launch, so we are in that process. We are working with the coming quarter launch now. In terms of the model, we will start on a short scale in Karnataka. We will learn how to do this business, what is the right model, and after that, we will scale up. So our insurance product in the next quarter will launch in Karnataka. Okay. Thank you. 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 झाल झाल